हेलो दोस्तों, मैं हूं गौरव एंड इस वीडियो के अंदर अपन देखने वाले हैं कुछ ऑप्शंस और इंक्रिप्शन से रिलेटेड चीज़ जो अपन EBS के साथ कर सकते हैं। चलिए मैं आपको बता देता हूं। देखिए, अगर मैं इस EBS volume को इनक्रिप्ट करता हूं तो अपन क्या-क्या इसके साथ कर सकते हैं और क्या-क्या AWS के अंदर होने वाला है, वो चीज़ अपन इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। बट इंक्रिप्शंस के भी अलग-अलग जो ऑप्शंस हैं, राइट, वो जो चीज़ है वो अपन आने वाले वीडियोस में बात करेंगे, जहां पे मैं केवल और केवल इंक्रिप्शन के ऊपर वीडियोस बनाऊंगा। बट अगर आप एक EBS volume को इनक्रिप्ट करते हैं तो आपको क्या-क्या फंक्शनैलिटी मिलेगी, अपन इस वीडियो में केवल वो बात करने वाले हैं, ठीक है। नहीं तो आप यहाँ पे देखिए इनक्रिप्ट दिस वॉल्यूम, जैसे ही मैं इसको करता हूँ तो यहाँ पे ये देखिए कस्टमर की, EBS डिफॉल्ट की, राइट। तो ये जो सारी चीजें हैं, जो कुछ की कुछ इंक्रिप्शन आप ऐसा होता है जो AWS अपने को देता है, कुछ ऐसा होता है जो कस्टमर खुद करता है, ये क्या चीज होती है ना, ये अपन बाद में देखेंगे। बट अगर आप एक EBS volume को एनक्रिप्ट कर देते हैं तो उससे अपन को क्या-क्या बेनिफिट रहने वाले हैं, क्या-क्या फंक्शनैलिटी अपने को मिलेगी, अपन उस बारे में यहाँ पे बात करेंगे। पहली चीज जो मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आपने कोई भी वॉल्यूम इंक्रिप्टेड किया तो होगा क्या, डेटा एट रेस्ट। रेस्ट का मतलब सिंपल सा ये रहता है कि मैंने आपको ये बताया था कि EBS volume जो होता है ये एक सैन रहता है, राइट, स्टोरेज एरिया नेटवर्क। तो यहाँ पे आप देखिए आपका EBS volume यहाँ पे कहीं रखा रहता है, राइट, जहाँ पे मेरा कर्सर आप लोगों को दिख रहा है। तो जब यहाँ पे आपका वॉल्यूम बना है, यहाँ पे जब आपका ब्लॉक स्टोरेज बना है, तो वो यहाँ पे एक इनक्रिप्टेड फॉर्म में रहेगा, पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़ ये कि आपका कंप्यूट यहाँ पे बना है ऊपर, तो यहाँ से लेके यहाँ तक अगर आपका डाटा ट्रेवल हो रहा है तो वो भी इनक्रिप्टेड ट्रेवल होगा, ठीक है। आपको इतना ध्यान रखना है, अगर आप एक EBS volume को इनक्रिप्ट करते हैं तो क्या हो रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, एक वॉल्यूम क्रिएट कर लेता हूँ, इनक्रिप्टेड वॉल्यूम, ठीक है। तो मैं एक वॉल्यूम बना देता हूँ एंड यहाँ पे मैं इसकी साइज दे देता हूँ फाइव जी बी। यहाँ पे मैं डिफ़ॉल्ट ले रहा हूँ अभी के केस में, बाद में जब मैं आपको बताऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा यहाँ पे और क्या-क्या ऑप्शंस है, कैसे कैसे मैं इसको इनक्रिप्ट कर सकता हूँ। इस वीडियो का टॉपिक केवल ये है कि EBS को अगर आप इनक्रिप्ट कर देते हैं तो आपको क्या बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे मैं एक टैग ऐड कर सकता हूँ, नेम, एंड मैं इस वॉल्यूम को क्रिएट कर देता हूँ। एक दूसरा वॉल्यूम अपन क्रिएट, क्रिएट करते हैं जो एक अनइनक्रिप्टेड वॉल्यूम रहेगा। इसकी साइज भी फाइव जी बी। यहाँ पर मैं इसको चेक नहीं कर रहा, क्रिएट वॉल्यूम। अब इस अनइनक्रिप्टेड, अभी ये जो इनक्रिप्टेड वॉल्यूम है, मैं इस इनक्रिप्टेड वॉल्यूम का अगर कोई भी स्नैपशॉट बनाने का ट्राई करूंगा तो आप यहाँ पे ये देखिए एडिट एंड क्रिएट स्नैपशॉट। तो इसका जब मैं स्नैपशॉट बनाने का ट्राई कर रहा हूँ तो आप यहाँ पे देखिए बाय डिफॉल्ट ये इनक्रिप्शन है, राइट। तो अगर आप किसी इनक्रिप्टेड वॉल्यूम का स्नैपशॉट बनाते हैं तो वो इनक्रिप्टेड बनेगा। चलिए अब दूसरे वाले के साथ बताता हूँ आपको।
ये अनइनक्रिप्टेड है, क्रिएट स्नैपशॉट, यहाँ पे देख लीजिए नॉट इनक्रिप्टेड, तो ये जो है ये इनक्रिप्टेड नहीं रहेगा। अब दूसरी चीज़ बताता हूँ मैं आपको। अब इन दोनों से मैं एक एक स्नैपशॉट बना लेता हूँ, ठीक है। इसको मैंने सेलेक्ट किया, क्रिएट स्नैपशॉट, इनक्रिप्टेड स्नैप मैंने इसका नेम दिया है डिस्क्रिप्शन के अंदर, एंड क्रिएट वॉल्यूम पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। सेम ऐसे ही मैं दूसरे वाले के लिए करता हूँ, क्रिएट स्नैपशॉट। अब मैं क्या करता हूँ, स्नैपशॉट की लिस्ट में जाता हूँ, उनसे वॉल्यूम क्रिएट करने का ट्राई करते हैं और आपको दिखाता हूँ वहाँ पे क्या होता है। ये दो स्नैपशॉट हैं। अब ये इनक्रिप्टेड स्नैपशॉट है, मैं इससे एक वॉल्यूम क्रिएट करने का ट्राई करता हूँ। एक्शन पे गया and create volume from snapshot, मैंने यहाँ पे क्लिक किया। जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आप यहाँ पे जब ये वॉल्यूम क्रिएट होगा तो ये इनक्रिप्टेड होगा या अनइनक्रिप्टेड होगा, तो ये अपन देख लेते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा है इनक्रिप्शन। अगर आप एक इनक्रिप्टेड स्नैपशॉट से कोई भी वॉल्यूम बनाने का ट्राई करेंगे तो वो इनक्रिप्शन में रहेगा, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। क्रिएट वॉल्यूम पे मैंने क्लिक कर दिया। इतना समझ में आ गया। अगर आप वॉल्यूम्स के लिस्ट में जाओगे तो यहाँ पे एक नया वॉल्यूम क्रिएट हो गया होगा, वॉल फ्रॉम स्नैप, ठीक है। इनक्रिप्टेड स्नैप से अपन ने ये वॉल्यूम क्रिएट किया है और ये देखिए आप, ये इनक्रिप्शन में है और वहाँ पे ऑप्शन भी नहीं था कि आप इसको एक अनइनक्रिप्टेड वॉल्यूम क्रिएट कर सको, क्योंकि वहाँ पे वो ग्रेड आउट आ रहा था। वापस जाते हैं, वापस एक बार दिखाने का ट्राई करता हूँ आपको। एंड आप देखिए यहाँ पे ये ग्रेड आउट आ रहा है, आप इसको अनचेक नहीं कर सकते। चलिए अब जो दूसरा वाला है उसका ऑप्शन मैं आपको दिखाता हूँ। ये एक अनइनक्रिप्टेड स्नैपशॉट था जो अपन ने अनइनक्रिप्टेड वॉल्यूम से बनाया था। जब मैं इसको मैं एक्शन पे जाता हूँ and create volume from snapshot, जब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं इसको चेक कर सकता हूँ। और जैसे ही मैं इसको चेक करूँगा तो होगा क्या कि अब इसका जो वॉल्यूम बनेगा वो इनक्रिप्टेड वॉल्यूम बनेगा। तो वो अभी मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो अभी मैं वॉल्यूम्स में गया एंड अभी अभी ये जो वॉल्यूम क्रिएट हुआ है आप देख लीजिए यहाँ पे ये एक इनक्रिप्टेड वॉल्यूम क्रिएट हुआ है, ठीक है। बाकी ये के एम एस क्या है, कैसे करेंगे, ये जो चीज़ है ये अपन बाद में देखेंगे। बस इस वीडियो में मेरे को यही बताना था कि आपने अगर एक इनक्रिप्टेड वॉल्यूम बना लिया तो उसका स्नैपशॉट के साथ क्या बिहेवियर रहेगा, एक स्नैपशॉट इनक्रिप्टेड है तो उसका उससे जब आप वॉल्यूम क्रिएट करोगे तो उसका क्या बिहेवियर रहेगा। ये जो छोटी छोटी चीज़ थी मुझे ये बतानी थी। एंड एक चीज़ और, अगर आप किसी भी वॉल्यूम को इनक्रिप्ट करते हो तो जब आपको कंप्यूटर में डाटा चाहिए तो वो डिक्रिप्ट होके आपको मिलेगा। तो यहाँ पे जो AWS इस चीज़ को लाइक AWS ये चीज़ बोलता है कि इंक्रिप्शन एंड डिक्रिप्शन में वो बहुत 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 कम लेटेंसी देता है। मीन्स आप यूँ मान लीजिए कि अगर आप EBS volume के अंदर कोई भी डेटा स्टोर कर रहे हैं जो एक इंक्रिप्शन में है, जो एक इंक्रिप्टेड EBS volume है, तो उससे अगर आप कोई भी डेटा उसके अंदर डाल रहे हैं या उससे निकाल रहे हैं तो आपके परफॉर्मेंस पे कुछ इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ऐसा AWS बोलता है। ठीक है, तो आपको ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। तो आप लोगों को एक चीज़ तो समझ में आ गई होगी कि अगर मेरा डेटा यहाँ पे रखा हुआ है तो उसको मेरे को इनक्रिप्ट करके रखना चाहिए, राइट। तो अब होगा क्या, कई बार आप हो या मैं हूँ, कोई भी हो, अगर अपन जल्दी जल्दी कोई रिसोर्सेज क्रिएट करते हैं तो अपन ये चीज़ भूल जाते हैं कि कई बार अपन चेक करना भूल जाते हैं कि इस वॉल्यूम को इनक्रिप्टेड रखना है, राइट। तो उसके लिए क्या कर सकते हो आप, AWS के अंदर डिफ़ॉल्ट सेटिंग इनेबल कर सकते हो कि कोई भी न्यू वॉल्यूम क्रिएट होगा तो उसके अंदर इंक्रिप्शन बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल रहेगा। तो वो कैसे करते हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ इस वीडियो में। आपको यहाँ पे जाना है आपके EC2 कंसोल पे, एंड EC2 कंसोल पे जाके यहाँ पे आपको ये सेटिंग दिख रही है। इस सेटिंग्स में जाके आपको यहाँ पे EBS encryption पे क्लिक करना है, यहाँ पे इसको मैनेज करना है और एंड आप ये देखिए आप इसको चेक कर सकते हैं एंड अपडेट इन। जैसे ही आपने ये किया, इसके बाद में अब अपन चलते हैं वॉल्यूम्स में एंड क्रिएट वॉल्यूम पे मैं अगर क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे ये देखिए by default encryption is enable, right. तो ये चीज़ आप कर सकते हैं इजीली और आपको करनी भी चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने आपको बता दी है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में अपन क्या देखेंगे, AMI Amazon machine image, ये क्या चीज़ है, कैसे अपन इसको यूज़ कर सकते हैं, इसके बेनिफिट क्या है, ये जो चीज़ है ये अपन देखने वाले हैं अगले वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।